हेलो फ्रेंड्स जब आपको कोई चैलेंज मिलते हैं और आप उसे सक्सुस्फुली फुल्फिल कर लेते किती खुशी मिलती है पता ही होगा यह लीची का पेड़ जिस पर आप भी बहुत सारी फ्रूट्स देख रहे हैं इस पर पिछले 5-6 साल से फ्रूट्स नहीं लग रहे मेरे हुस्बन ने मुझे इस प्लैंट पे फल लाने का चैलेंज दिया चैलेंज असट किया और यह देखे आपके सामने रिजल्ट फ्रेंट्स इस वीडियो में हम आगे देखेंगे किन रीजन के कारण आपके फल के पेड़ पे फल नहीं लग रहे हैं फ्लावर सारे तो ज रीजन क्या क्या हो सकता है फल नहीं लगने का सबसे पहला रीजन अगर आपने अपना पौदा बीद से उगाया हुआ है मैक्सिमुम पॉसिबिलिटी होती है कि फल बहुत कम आए या नहीं आए या तो अच्छे क्वाइलिटी के ना हो इसलिए अगर आपको आपके वराइटी का ग्राफ्टेट प्लैंट या कटिंग या एर लेरिंग से ग्रो क्या हुआ फ्रूट प्लैंट ही लेकर आई है मैं इस लीची के पेड को बस एक तेर साल से ही देख रही हूँ इसलिए मैंने पहले पता लगाया इसवे पहले कभी फ्रूट आया है या नहीं रखे डिजीज और इंसेक्ट की वज़े से या बहुत जादा ड्राइब पीरियट की वज़े से ब्लांट का स्ट्रेस में होना करीब दो साल पहले काफी ज़ादा गर्मी हुई थी और बारिश बहुत कमी थी इसकी वज़े से दोनों प्लांट को बहुत ज़्यादा इसे इस बार सिर्फ अससे ग्रोव होनेके लिए केबल कमपोस्ट और नाई्ट्रोजन वाला फर्टिलाईजर दिया गैए ताकि सिर्फ इसके पत्ते और ब्रांशे अच्छ रोह हो प्लांट अच्छा हैल्दी हो ज़ाए और उसके अगले साल से इसे पल लिये जाएंगे अ इसके बाद अच्छ से फर्टिलाइजर डालिए उसकी ग्रोध के लिए और जब अच्छी वेजिटिटिटिव ब्रॉथ हो जाए पत्ते और ब्रांचे अच्छ से ग्रोध होने लगे हेल्दी वे में उसके बाद आप फ्रूट लेने के लिए उस प्लांट को रेडी करिए जो पादा दू तीसरा इंपॉर्टेंट रिजन होता है होर्मॉन का इंबैलेंस हो जाना जो प्लांट में भी होर्मोन से घ्रो और फल लेने अफूर टारे दीव स्क्रावर होगों पैटान इत का नहीं हैं इं सब्योर्ण अज़र गर्द कर υडरेной कर देदाम से आप श्लेमा और फाइनली आपके गार्डन में बीज और पॉलिनेटर्स की कमी होना जो प्रॉब्ल साथ हमने खुद ने क्रियेट किया है बहुत हैबी इमाउंट में क्यामिकल इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड को यूज करके उनसे जो बहुत सारे पॉलिनेटिंग इंसेक्ट है ज कुछ स्प्रेसिफिक प्रॉब्लम थे वह हमने देख लिए अब देखते हैं इस लीची के पेड के प्रॉब्लम को मैंने कैसे सॉल्व किया कैसे मैंने इस प्रॉपरली फर्टिलाइजर डाला और क्या वाटरिंग पैटर्न मैंने फॉलो किया फ्रिंट्स कभी भी जब आप फल के पधे फल के पेड ग्रो करते हैं उसमें सबसे इंपॉर्टन फर्टिलाइजर होता है फार्म यार्ड मैंने जिससे आप कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट जिसमें आप रख सकते हैं वो सबसे इंपॉर्टन फर्टिलाइजर है क्योंकि उसमें नाइट्रोजन और साथ में बहुत सारे अच्छे माइक्रो अर्गिनीजम भी आपके पास कोई भी बड़ा फ्रूट्री हो उसमें दो बार आप कमपोस्ट जरूर डालिए एक वार जब फूल आने वाला रहते है तब और एक वार हर्वेस्ट करने के बाद जन्वरी के एंड में जब फ्लावर आना स्टार्ट होता है इसमें मैंने पांच से आट केजी के आसपास कमपोस्ट डाला आपको फर्टिलाइजर हमेशा ही प्लांट के अर्रावंड एक रिंग बना कर देना है और फर्टिलाइजर को डालने के वाद अच्छे से सॉल में इंकॉर्परेट कर देना है कमपोस्ट के साथ आपको पोटैशियम के लिए पोटास डालना है 30-40 ग्राम पोटैश के नाम से आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा किसी ब्यागरी कल्चर रिस्टोर पे इसमें 60% पोटैशियम होता है काफी अच्छा फर्टिलाइजर है यह पोटैशियम की डेफिसेंसी को पूरा करने के लिए पोटैशियम प्लांट को एक स्ट्रेंट देता है मजबूती देता है और इससे फल और फूल का जड़ना भी कम हो जाता है जदा फ्लावर के लिए आपको फोस्फोरिस डालना ह réflाऩा है फोसफोरिस के लिए आमगे पास दो आप्शिन आ या तो आप ऐसस़्प यूजु कर सकते हैए SSP में सिर्फ Phosphorus होता है 16% या DAP यूज कर सकते हैं DAP में नाइट्रोजन और Phosphorus दोनों होता है मैं SSP जेनरली यूज करती हूँ नाइट्रोजन के लिए अलग से यूरिया हम डाल सकते हैं SSP भी 30-40 ग्राम ही डालना है अगर आप Phosphorus के लिए DAP यूज कर रहे हैं तो उसे आप बस 15-20 ग्राम डालिए और साथ में कुछ भी नाइट्रोजन फर्टिलाइजर नहीं रालिए अगर आपने SSP डाला है 30-40 ग्राम तो साथ में आप यूरिया 20 ग्राम के आसपास डाल दीज प्लैंट के नाइट्रोजन के रिक्वाइर्मेंट को पूरा करने के लिए यूरिया प्यू और वाइट कलर में आता है शायद बहुत ही कॉमन फर्टिलाइजर है आप सब लोग पहचानते ही होंगे फ्रेंट्स ये पूरा फर्टिलाइजर का डोस आपको जनवरी के मेडव में डालना है फ्लावर्स आने के बाद फर्वरी लास्ट में आप दो केजी के आसपास कंपोस्ट पात से दस ग्राम के आसपास म्यूजेट और पुटास फर्टिलाइजर के साथ मिक्स करके आप डाल दीजे फूल और फल का जढ़ना काफी कम हो जाएगा जून में सारे फल हार्वेस्ट कर लेने के बाद एक और फिर से जुलाई में आप आठ केजी के आसपास कंपोस्ट अपने पौदे में डाल दीजे ताकि बाद में पौदे अच्छे से ग्रो होते रहें फ्रेंट चली आप बात करते हैं पान एक कब डालना है और कैसे डालना है लीची के पौदे को बहुत जादा मौश्टर स्ट्रेस से बचा के ही रखना बेटर ऑप्शन है फ्रेंट्स लीची के पौदे को एयर लेरिंग से काफी आसानी से तयार किया सकता है जिसमें मैं एक अलग डीटेल वीडियो करूंगी अगर आप अपने गार्डन में लीची की वराइटी है आपकी तरफ जो इनरसरी में अच्छी वराइटी अवेलिबल हो वही लीची लगाईए और ध्यान रहे अगर आपकी तरफ बहुत ज्यादा ड्राइक क्लाइमेट है और बिल्कुल भी हुमिडिटी नहीं है तो आप लीची का पौदा मत लगाए क्यूंकि अच्छी हुमिडिटी का होना काफी जरूरी है लीची में अच्छे फ्रूटिंग के लिए आशा करती हूं मेरा ये वीडियो आपको लीची का पौदा और भी कई सारे अलग फ्रूट क्रॉप ग्रो करने में मदद करेगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा फ्रेंट्स और फैमिली के साथ सब्सक्राइब नहीं किया मेरा चैनल तो कर लिजे क्योंकि मैं ऐसे ही गार्णिंग टिप्स ट्रिक्स ट्रेटिक्स प्लैंट के एर इंस्ट्रेक्शन वीडियो करती रहती हूं फिर मिलती ही फ्रेंट्स